प्रियंका कुछ हार जाती है तो हमने देखा है कि मंडली उस चीज को बहुत ही अच्छे तरीके से सेलिब्रेट करती है, लेकिन अगर प्रियंका को जीत जाती है तो ये सोच के कि मंडली को बुरा लग सकता है, प्रियंका सेलिब्रेट भी नहीं करती है। दोस्तों, सोशल मीडिया पर कुछ ऐसा ही चर्चा है। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं Aditi शर्मा। तो सोशल मीडिया पर इस बात का तहलका है कि किस तरीके से प्रियंका ने अर्चना को कल मना किया कि सेलिब्रेट मत करो, भले हम बच गए हैं, फिनाले वीक में पहुंच गए हैं, लेकिन इस चीज को ज्यादा सेलिब्रेट मत करो क्योंकि सामने वाले को बुरा फील होगा, खासकर मंडली को बुरा फील होगा क्योंकि तीनों के तीनों लोग जो है वो नॉमिनेशन में चले गए हैं और हम इस तरीके से सेलिब्रेट करेंगे तो उनको अच्छा नहीं लगेगा, वो बुरा फील करेंगे। लेकिन हमने देखा था दूसरी तरफ दोस्तों, जो कि सोशल मीडिया पर भी लोग लिख रहे हैं कि टिकट टू फिनाले टास्क में जब प्रियंका हारी थी, मतलब प्रियंका को अपने कदम पीछे लेने पड़े थे और वो टिकट टू फिनाले जो है वो निमृत के पास ही रहा था, तो ऐसे में यहाँ पर आ, मंडली ने बहुत ज्यादा सेलिब्रेट किया था इस चीज को। लेकिन देखा जाए तो वो सिर्फ प्रियंका की हार नहीं थी, वो निमृत के अलावा पूरे घर की हार थी। वो सिर्फ प्रियंका की हार नहीं थी, क्योंकि निमृत को इन लोगों ने प्लेट में परोस कर टिकट टू फिनाले दे दिया था बिना लड़े भिड़े। आप सभी को क्या है इस पर कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए।